Hello guys, welcome to our next video. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है steps taken by government for strength manufacturing sector of India. कि manufacturing sector की स्ट्रेंथ के लिए government ने कौन-कौन से STEPS लिए थे। ठीक है जी, हमने लास्ट vedio में एक स्टार्ट किया था अपना Make in India का, हमने किया था मीनिंग, और हमने उसके किए थे कि उसको इम्प्लीमेंट करने में government को चैलेंजेस कौन-कौन से फेस करने पड़े थे। ठीक है जी, एक क्वेश्चन हमने चैलेंजेस किए थे, एक हम ये steps taken by government करेंगे, और हमें जो क्वेश्चंस पेपर में आए हुए हैं वो बोल्ड करके घुमा के डाले हुए हैं। ठीक है गाइस, तो हमने ये दो क्वेश्चंस ही कवर अप करने हैं इस चैप्टर में से, और हम जब क्वेश्चन आएगा उसको अच्छे से रीड आउट करेंगे और उसमें हमने Make in India के बारे में ही लिखना है, नो डाउट। ये दो क्वेश्चन में से आपको जोन सा सूटेबल लगे आप उसमें लिख सकते हो, आपके मार्क्स कट नहीं होंगे। ठीक है जी, तो आप इसी में से लिखेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से आगे अपना रीड करना। और गाइज़ अगर आपको किसी भी vedio से related notes चाहिए तो आप मुझे Insta पे message कर सकते हैं, आपको वहाँ पे नोट प्रोवाइड कर दूंगी। मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। ठीक है जी, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम। जो मेन एम है, the main aim of this program is to develop Indian economy. इनका मेन एम क्या है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है उसको डेवलप करना, manufacturing sector को एक वर्ल्ड वाइड manufacturing hub बनाना, मतलब पूरे वर्ल्ड में हम मैन्युफैक्चरिंग हमारे इंडिया से होनी चाहिए। इनका मेन ये है इंडिया को मेन डेवलप्ड कंट्री बनाना। ठीक है जी, फॉलोइंग STEPS हैं जो कि नीचे दिए गए हैं, जो कि government ने manufacturing sector को स्ट्रेंथ देने के लिए इम्प्लीमेंट किए थे। ठीक है जी, फर्स्ट स्टेप है इसका आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रोमिनेंट सेक्टर। उन्होंने पहले उन सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया, प्रोमिनेंट सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया जिनमें आने वाले टाइम में आने वाले टाइम में जिनमें तरक्की होना ज़रूरी है। ठीक है जी, आइडेंटिफाई किया उन्होंने प्रोमिनेंट सेक्टर्स को। देखो, for boosting manufacturing activities in India government has identified various sectors. Manufacturing activities को बूस्ट मतलब बूस्ट मतलब इंक्रीज़ करने के लिए इंडिया में, ताकि मैन्युफैक्चरिंग ज़्यादा से ज़्यादा हमारी इंडिया में ही हो, Make in India का प्रोडक्ट हो, नॉट मेक इन चाइना। ठीक है जी, तो government ने इसके लिए वेरियस सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया, जैसे कि automobile sector, engineering sector, chemical sector, textile sectors, electronics, railway, food processing, media, entertainment etcetera. ठीक है जी, इन सबको government ने सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया और इनको इनकी manufacturing एक्टिविटीज़ को बूस्ट करने की कोशिश की। ठीक है जी, government ने इसलिए इसके लिए वेरियस STEPS लिए इनको इन सेक्टर्स को डेवलप करने के लिए, ताकि क्योंकि यही मेन जो सेक्टर्स हैं आने वाले टाइम में प्रोसेसिंग में हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा स्कोप इन्हीं का है।
तो GOVERNMENT ने मेन इन्हीं सेक्टर्स को चुना, ठीक है। देन सेकंड है सिंप्लीफिकेशन ऑफ बिजनेस रेगुलेशंस, जो बिजनेस के रूल्स कानून हैं उनको सिंप्लीफाई करना, ठीक है जी। देखो पहला पॉइंट आपको क्या बता रहा है, on an average a manufacturing unit need to comply with nearly seventy laws and regulation, ठीक है जी। अगर कोई बंदा मैन्युफैक्चरिंग करता है ना तो उसके लिए सत्तर कानून बनाए गए हैं और कुछ रूल्स हैं उसके लिए। तो अगर इतने सारे कानून होंगे, और अगला पॉइंट क्या बोला है, apart from facing multiple inspection these units have to file some time as many hundred returns. कई बार तो उनको सौ सौ रिटर्नें फिल करनी पड़ती हैं एक साल में। सो, इसकी वजह से उनके माइंड पे ना बहुत ज़्यादा, देखो this kind of compliance burden put, तो उनके माइंड पे बहुत ज़्यादा बर्डन आता है। तो आज की यंग, यंग लोग क्या करते हैं, वो इतना बर्डन हैंडल नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो मोस्टली क्या करते हैं, वो मैन्युफैक्चरिंग करना पसंद ही नहीं करते। तो GOVERNMENT ने क्या सोचा कि इसको जो इसके इतने सारे रूल्स, इतनी सारे रिटर्न्स हैं, तो उसको सिंप्लीफिकेशन कर दिया जाए इस मेथड को, ठीक है जी। ये देखो this kind of compliance puts burden of young entrepreneurs and they get discourage, तो वो डिस्करेज हो जाते हैं कि हमने ये काम नहीं करना, ठीक है जी। उसके बाद GOVERNMENT ने इसके ऊपर नंबर ऑफ एसेट्स, एफर्ट्स लगाए, number of efforts, for instance single window system उन्होंने क्रिएट किया जिससे कि उनका काम फास्ट ट्रैक हो जाए and approval have been made in the past to bring down the compliance burden, जिससे कि लोगों का बर्डन कम हो गया। उनके मतलब GOVERNMENT के बहुत सारे नो डाउट एफर्ट्स लगे, बट उन्होंने इस सिस्टम को सिंप्लीफाई कर दिया ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग करना ही पसंद करें, क्योंकि जो इतनी सारे रिटर्न्स हैं, जैसे हंड्रेड रिटर्न्स यहाँ पे बोल रखा है, तो नो हर बंदा चाहेगा कि मुझे इतने सारे बर्डन नहीं लेने, ठीक है जी। तो GOVERNMENT ने इसी मेथड को सिंप्लीफाई किया और इस बर्डन को कम किया, ठीक है। सेकेंड स्टेप हो गया हमारा। थर्ड है क्रिएट कंडक्टिव इन्वायरमेंट। GOVERNMENT ने एक कंडक्टिव इन्वायरमेंट क्रिएट करके दिया मैन्युफैक्चरर्स को ताकि उनको मैन्युफैक्चरिंग करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। देखो government is trying its level best, government ने अपने लेवल पे पूरा बेस्ट ट्राई किया to provide a conducive environment to business through development of various facilities, ठीक है जी। GOVERNMENT ने अपने लेवल पे ना बेस्ट ट्राई किया कि उनको बेस्ट इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया जाए, क्योंकि GOVERNMENT का मेन एम इस पॉलिसी के अंदर यही था कि इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है, मतलब हर प्रोडक्ट इंडिया में ही मैन्युफैक्चर होना चाहिए, ठीक है जी, हर प्रोडक्ट, ठीक है, कोई प्रोडक्ट बाहर का नहीं होना चाहिए, मेन यही था उनका, ठीक है। देन नेक्स्ट है डेवलपिंग इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स। डेवलप किया इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स को कैसे, देखो Government of India is developing the Delhi Mumbai industrial corridor as a global manufacturing and investment destination. जो GOVERNMENT है उसने उन्होंने क्या किया, developing Delhi Mumbai industrial corridor, एक ना दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, ठीक है जी, उसको ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे मतलब आ, किया उन्होंने डेवलप, ठीक है जी, उनको ग्लोबल लेवल पे किया। देखो यहाँ पे आगे आपको समझ आएगा। ऑब्जेक्टिव इज़ टू इंक्रीज, इसको इंक्रीज करने का उनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था, the share to manufacturing in the GDP of the country and to create smart substantial city where manufacturing will be the key economic driver. ठीक है जी, उनका मेन एम क्या था कि इसको क्रिएट स्मार्ट सब्सटेंशियल सिटी बनाना। आपको पता है दिल्ली में मतलब किया हुआ है ना, स्मार्ट सिटी बनाई है उन्होंने, उसको काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं, उसमें पीछे बात भी चली थी कि स्मार्ट सिटी बनाएंगे, तो मेन में उसमें मैन्युफैक्चरिंग भी इंक्लूडेड था, ठीक है जी, एक की ड्राइवर था मैन्युफैक्चरिंग उसमें, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है डेवलपिंग स्मार्ट सिटीज़। डेवलप उन्होंने क्या किया GOVERNMENT ने, देखो GOVERNMENT ने क्या प्लान किया, GOVERNMENT ने प्लान किया था कि उन्होंने ऐसी हंड्रेड स्मार्ट सिटीज़ को डेवलप करना है, ठीक है जी। Government has plan to develop hundred smart cities to boost manufacturing in India. उन्होंने मेन यही बताया कि जो अगर कंट्रीज़ डेवलप होएंगी, स्मार्ट सिटीज़ बनेंगी, तभी तो मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्टिविटीज़ इंडिया में इंक्रीज़ होएंगी, ठीक है जी। इन स्मार्ट सिटीज़ में देखो, the smart cities will have good quality infrastructure, इनके पास गुड क्वालिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर होएगा, गुड क्वालिटी की सड़कें रोड्स होएंगी, इफिशिएंट पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जो ट्रांसपोर्ट का सिस्टम होता है वो होएगा उनके पास, twenty four hours seven electricity available होएगी, क्योंकि मोस्टली मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड नहीं की जाती, ठीक है गाइस, हमने पीछे पढ़ा हुआ है ये पहले, तो मोस्टली उनको इलेक्ट्रिसिटी नहीं प्रोवाइड किया जाती, तो GOVERNMENT ने इनको डेवलप सिटीज़ बनाया जहाँ पे उनको इलेक्ट्रिसिटी भी अवेलेबल करवाई जाएगी, कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी नेटवर्क्स भी, मल्टी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स भी, high level education institute, good quality sanitization etcetera, ये सारी चीज़ें उनको वहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएंगी, ठीक है जी। Some smart will cities will be developed as satellite towns of larger cities. कुछ स्मार्ट सिटीज़ को कैसे डेवलप किया, वहाँ सैटेलाइट जो टावर्स थे वो लगाए, ठीक है जी। दी स्मार्ट सिटीज़ जो अब ये जैसे अब ये स्मार्ट सिटीज़ बन गई, ये स्मार्ट सिटीज़ हमारे जो मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है जी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स हैं, promote manufacturing activities in India, ये उसमें हेल्प करेंगी कि हमारे जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको अट्रैक्ट करें कि वो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग मतलब इंडस्ट्री अपनी खोलें, फिर यहाँ पे प्रोडक्ट को बनाएं, ठीक है जी, क्योंकि स्मार्ट सिटी में रहना हर कोई चाहता है, ठीक है ना। जैसे आजकल बच्चे कहते हैं कि हमको बाहर जाना है लंदन, क्योंकि वहाँ स्मार्ट सिटीज़ बनी हुई हैं, मतलब सब कुछ ओपन होता है, कुछ नहीं होता। यहाँ पे कितना पंगे होते हैं ना हमारे यहाँ पे, ठीक है, तो इसी वजह से स्मार्ट सिटीज़ बनाना चाहते थे वो इसको, ठीक है। देन नेक्स्ट है establishment of national investment and manufacturing zone. उन्होंने ना एक national investment manufacturing zone establish किया, ठीक है। ये मेन क्या था देखो, For developing the best manufacturing hub in the world. उन्होंने ना बेस्ट मैन्युफैक्चरिंग हब को डेवलप करने के लिए वर्ल्ड में मॉडर्न इंडस्ट्रियल टाउनशिप्स के नेम से national investment and manufacturing zone को डेवलप किया। ठीक है जी। मॉडर्न मतलब मॉडर्न जैसे कह सकते हैं ना, मॉडल बनाना था उन्होंने इसको सिस्टम को, तो उसके लिए उन्होंने एक national investment and manufacturing zone को डेवलप किया। ठीक है जी। Each zone will have an area of at least five thousand hectares. हर जोन को, ठीक है, national investment and manufacturing zone ना एक उन्होंने वो बनवाया कि जो इनको स्मार्ट सिटीज़ बनाने में हेल्प करेंगे। ठीक है जी। हर ब-, हर एक के अं-, अंडर फाइव थाउजेंड हेक्टेयर्स का एरिया दे दिया कि इतने एरिया को आपने स्मार्ट सिटीज़ पे कन्वर्ट करना है। ठीक है जी। The state government will be responsible for development of, uh, this national investment and manufacturing zones. ठीक है जी। तो इसके लिए स्टेट गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है। यहाँ पे अब best quality infrastructure will be provided in these zones. इन जोन्स को अब बेस्ट क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर की जो ज़रूरत है। ठीक है जी। Government has announce setting up of seventeen such zones. ऐसे ही गवर्नमेंट ने सतारह सच और जोन्स को बनाया, ठीक है, इस्टेब्लिश किया, जो कि हमारी इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने में हेल्प करेंगे। ठीक है जी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है स्किल डेवलपमेंट, स्किल की डेवलपमेंट करना। ट्रेनिंग मॉड्यूल जो है, material for most of the trade has become outdated. Most of the companies में जो स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग के लिए जो सिस्टम होता है, फॉर्मेट होता है, प्रोसीजर होता है, वो आउटडेटेड मतलब पुराना होता है। ठीक है जी। And are not in line with the needs of the industry. जो भी उस इंडस्ट्री की ज़रूरतें होती हैं वो ट्रेनिंग सिस्टम उससे बिल्कुल भी मैच नहीं करता होता। ठीक है जी। ट्रेनिंग बाबा आदम के ज़माने की चल रही होती है उधर तब से ही, बट इंडस्ट्री में काम आजकल मॉडर्न चल रहा है, तो हमें ट्रेनिंग सिस्टम को भी तो डेवलप करना पड़ेगा ना। तो industry will be involved in developing training modules and developing benchmarks for assessment to evaluate skills in the. उन्होंने क्या किया, इसमें चेंजेस क्या आए कि जो ट्रेनिंग्स हैं, हमने पीछे प्लस टू में आई थिंक पढ़ा था कि ऑन जॉब ट्रेनिंग भी होती है, ऑन क्लास ट्रेनिंग भी होती है, ग्रुप ट्रेनिंग भी होती है। तो जैसे होती है ना ऑन दी जॉब ट्रेनिंग देते हैं, जैसे किसी के साथ उसको रख दिया, देखो जी ये कितने कैसे काम करता है, थोड़े दिन इसको देखना है, वो होती है ऑन दी जॉब। क्लासरूम में एक ट्रेनिंग देनी बच्चों को प्रोवाइड करनी, ठीक है। तो हमने ये सारी चीज़ें पढ़ रखी हैं। तो ये उन्होंने कहा कि ये हमें डेवलपमेंट करनी चाहिए, हमें ट्रेनिंग ऐसे प्रोवाइड करनी चाहिए जिससे वो पर्सनली, ठीक है, पर्सनली सीख सकें, इसको एक्सपीरियंस कर सकें, ठीक है। Development of training module will be a continuous process. जो ट्रेनिंग मॉड्यूल है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है।
जो स्किल्स उनको प्रोवाइड होनी चाहिए वो फुल की मार्केटेबल होनी चाहिए ना, पूरी की पूरी, जो उनकी वर्क में यूज़ हो सके जब वो काम करें इंडस्ट्री में। ये तो नहीं है ट्रेनिंग उनको प्रोवाइड की जा रही है उन्नीस सौ सतवंजा के ज़माने की और काम उनसे ले रहे हैं दो हज़ार बीस का, नहीं जी, उसी के अकॉर्डिंग उनको ट्रेनिंग मिलनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है facility of foreign technological agreement. और GOVERNMENT ने क्या स्टेप लिया इसके अंदर कि उन्होंने कोशिश की कि जो फॉरेन की टेक्नोलॉजी है उसको इंडिया में लाया जाए, ठीक है। अब देखो इसको समझना है, फैसिलिटी, उन्होंने सोचा कि फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है फॉरेन टेक्नोलॉजी। उन्होंने एक फॉरेनर्स के साथ एग्रीमेंट किया कि फॉरेन टेक्नोलॉजी हमारी इंडिया में आए। देखो कैसे, government of India has sanction many foreign technology agreements, ठीक है, for the import of modern technology. Import of modern technology guys ध्यान देना, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट करने के लिए, मतलब इंडिया में लाने के लिए, for the sake of in technological development of the industries, industries की टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट के लिए GOVERNMENT ने जो उनके साथ एग्रीमेंट किया फॉरेन टेक्नोलॉजी के साथ, ठीक है जी। According to the term of these agreements, इस इन एग्रीमेंट की टर्म्स के अकॉर्डिंग इंडियन इंडस्ट्रियल्स में make payment of foreign companies in foreign currency. India के इंडस्ट्रियल्स ने उनको पेमेंट की उनकी करेंसी में फॉर द इम्पोर्ट ऑफ, ताकि वो हमें वहाँ की टेक्नोलॉजी या अपने कुछ कह सकते हैं सिस्टम का कुछ हमें बताएं, ठीक है जी। तो as a result of these agreements, इस एग्रीमेंट का क्या रिजल्ट निकला, Indian industry be in a position to get modern production technology. हमारी इंडिया की इंडस्ट्रीज इस पोजीशन पे आ गई थी कि वो मॉडर्न प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकती थी, वो भी लेस कॉस्ट पे। मतलब एक तरह से कह सकते हैं उन्होंने हमें सिखाया टेक्नोलॉजी को कैसे यूज़ करना है, या हमें टेक्नोलॉजी की नई नई ट्रिक्स बताई, ठीक है। देन नेक्स्ट है एरिया बेस्ड इंसेंटिव्स। GOVERNMENT क्या करती थी, एरिया बेस्ड इंसेंटिव्स भी देती थी। देखो, these initiatives are provided for attracting investors in a particular geographical area. ये इंसेंटिव्स क्यों यूज़ होते थे, ताकि इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट कर सके उस एरिया में, ठीक है। इनका मेन एम क्या था कि जो रीजनल, जैसे वो ये आइडिया ले लो पहाड़ी इलाके हैं उनमें और दूसरे एरियाज में बैलेंस बना के रखना, ठीक है जी। तो उनका ये था कि बैलेंस, ये नहीं है इधर एक तरफ सार एक कंट्री में सारा काम चल रहा है, दूसरी में चल ही नहीं रहा सिटी में, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है जी। तो at present government provide area based incentives, उन्होंने एरिया बेस्ड इंसेंटिव्स प्रोवाइड किए फॉर नॉर्थ ईस्ट रीजन्स, जो जम्मू एंड कश्मीर पहाड़ी इलाके हैं, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वहाँ पे उन्होंने इंसेंटिव्स ऐसे प्रोवाइड किए ताकि जो लोग हैं मैन्युफैक्चरिंग के लिए वहाँ पे अट्रैक्ट हों और वहाँ पे जाके मैन्युफैक्चरिंग करी, ठीक है जी। देन नेक्स्ट है incentives under income tax act. Incentives under income tax act, income tax act के अंदर कौन कौन से इंसेंटिव्स प्रोवाइड किए जाते हैं? To promote manufacturing activities in the country government is providing various concessions in the income tax. Government ने बहुत सारे कंसेशंस प्रोवाइड किए इनकम टैक्स में, जैसे कि इन्वेस्टमेंट में अलोवेंस, ठीक है, एडिशनल डिडक्शन, टैक्स हॉलीडे। ये पॉइंट वैसे आप स्किप भी कर सकते हो, नाइन भी कर सकते हो, वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं और इसके अंदर कुछ मटेरियल भी नहीं है, देखो फिनिश हो गया, ठीक है। तो ये पॉइंट अगर आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो क्योंकि आपको आई थिंक नहीं समझ आया, बट ये अगर लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो कि गवर्नमेंट ने जो इनकम टैक्स एक्ट है उसके अंदर भी हमें बहुत सारे इंसेंटिव्स प्रोवाइड किए हैं, जैसे कि इन्वेस्टमेंट में अलोवेंस, ठीक है जी, इन्वेस्टमेंट में छूट, एडिशनल डिडक्शंस जैसे जो होते थे, ठीक है, एडिशनली डिडक्ट करके लेते थे वो भी छोड़ दिए इंसेंटिव्स, टैक्स के हॉलीडेज़, ये तो मेरे को नहीं पता टैक्स हॉलीडेज़ का, बाकी जो मैंने आपको बताया, ठीक है जी। गवर्नमेंट ने बहुत सारे इंसेंटिव्स भी हमें इनकम टैक्स के रूप में प्रोवाइड किए हैं, ठीक है गाइज। ये हमारा आज का टॉपिक था steps taken by government for strengthening manufacturing sectors of India, ठीक है जी। अगर गाइज आपको कोई भी वीडियो पसंद आए या अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है गाइज। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।